आज हम बनाएंगे Tacos एक बहुत ही simple और आसान तरीके से। इन Tacos को बनाने के लिए जो भी सामग्री लगने वाली है वो घर में ही होती है, उन्हीं से ये बनकर तैयार हो जाते हैं। बहुत ही ज़्यादा tasty और मज़ेदार। ये दिखने में जितने सुंदर लगते हैं ना, बनाने में उतने ही ज़्यादा आसान है। चलिए बनाना शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को subscribe कर लेना। इधर हमने एक बाउल ले लिया, इसमें एक कटोरी भरकर हम इसमें मैदा डाल देंगे। उसके बाद लेंगे एक कटोरी भरकर गेहूं का आटा। आप चाहो तो गेहूं के आटे से भी बना सकते हो या फिर मैदे से भी बना सकते हो, कोई भी एक चीज़ लेनी है उससे बना सकते हो आप। उसके बाद इसमें हम डालेंगे टेस्ट अकॉर्डिंग नमक। उसके बाद दो चम्मच भरकर ऑयल डालेंगे। आप इसकी जगह पे घी का भी यूज कर सकते हो। उसके बाद इसमें हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे, एकदम से सारा नहीं डालेंगे। और इस-, इसे अच्छे से हमें मिक्स करते जाना है और सॉफ्ट सा डो इसका लगाकर हमें रेडी कर लेना है। इधर डो लगाकर हमने रेडी कर लिया है। आप देख सकते हो कितना सॉफ्ट सा डो लगकर रेडी हो चुका है। इसको हम रख देंगे रेस्ट पे, तब तक हम आगे की तैयारी कर लेते हैं। उसके बाद लेंगे कढ़ाई, इसमें हम थोड़ा सा ऑयल डालेंगे, ऑयल को गर्म कर लेंगे। उसके बाद डालेंगे एक प्याज, हमने लंबे पीसेस में काटा था, मीडियम साइज का, इसको डाल देंगे। और इसको हमें इस तरीके से पका लेना है। हल्का सा गोल्डन ब्राउन कलर आने तक प्याज को हमें पका लेना है, ज़्यादा नहीं जलाना है, बस इसी तरीके का कलर होना चाहिए। प्याज अच्छे से पक चुका है, गैस को कर देंगे ऑफ, इसको बाहर निकाल लेंगे। उसके बाद लेंगे एक बाउल में तीन मीडियम साइज़ के बॉईल किए हुए आलू, ठंडे आलू लेने हैं। उसके बाद लेंगे मीडियम साइज़ का ग्रेटर, उससे हमें ग्रेट करना है आलूओं को। आप चाहो तो मैश भी कर सकते हो, लेकिन इसमें गिल्टी बिल्कुल भी नहीं बचनी चाहिए, इसलिए इसी तरीके से सारे आलू हमें ग्रेट कर लेने हैं। इधर हमने तीनों आलू ग्रेट कर लिया है। उसके बाद जो प्याज भुना था उसको इसमें डाल देंगे। प्याज भुनने के बाद थोड़ा सा रह जाता है। उसके बाद डालेंगे रेड चिली फ्लेक्स एक चौथाई चम्मच इसमें। उसके बाद डालेंगे काली मिर्च का पाउडर, ब्लैक पेपर एक चौथाई चम्मच। उसके बाद डालेंगे इसमें चाट मसाला पाउडर एक चम्मच भर की। उसके बाद हमें डालना है टेस्ट अकॉर्डिंग इसमें नमक। उसके बाद डालेंगे फ्रेश हरा धनिया बारीक कटा हुआ। और सारी चीज़ों को मसाले के साथ हमें अच्छे से इसमें मिक्स कर देना है। एकदम चटपटी सी स्टफिंग बनकर तैयार हो जाएगी। स्टफिंग बनकर तैयार हो चुकी है, आप देख सकते हो। इसको रख देंगे साइड में। डो को चेक कर लेते हैं। डो अच्छे से सेट हो चुका है और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो चुका है। और इसको थोड़ा सा मसल लेंगे। उसके बाद इसके हमें दो भाग में इसको डिवाइड कर देना है।
इस तरीके से। उसके बाद हमें इसको थोड़ा सा सूखा आटा डालेंगे चकले के ऊपर और उसके ऊपर हम ऐसे लंबी शेप में इस तरीके से करते जाएंगे। आप देख सकते हो वीडियो में। उसके बाद चाकू लेंगे और इस तरीके से इसको हमें कट कर लेना है चार पीसेस में और एक की हमें लोटा के लोई बना लेनी है। लोई बना लेंगे। उसके बाद सूखा आटा ऊपर से डालेंगे और इसे बेल लेंगे। जैसे हम नॉर्मल रोटी बनाते हैं उसी तरीके से इसके हम बेल के इसको रेडी कर लेंगे। थिकनेस आप देख सकते हो, इस तरीके की इसकी थिकनेस रखनी है। सारी रोटियां इसी तरीके से बनाकर हमें रेडी कर लेनी है। उसके बाद पैन लेंगे और इसमें हम रख देंगे रोटी को और गैस को मीडियम फ्लेम पे ही रखे इसको सेकेंगे। ज़्यादा नहीं सेकना है, बस थोड़ा थोड़ा वाइट सा इसमें बबल्स आने लगेंगे। थोड़े हल्के से इस तरीके से रोटी को सेकना है। उलट पलट करके दोनों तरफ अच्छे से इनको सेक लेंगे। स्पॉट से आ जाएंगे वाइट वाइट, उसी तरीके से सेकना है और इन्हें निकाल लेना है। जो बची हुई हैं उन्हें भी सेम इसी तरीके से सेक लेंगे। इधर हमने सारी रोटियां सेक के रेडी कर ली हैं, आप देख सकते हो। उसके बाद एक रोटी को लेंगे और इसमें हम लगा देंगे ग्रीन चिली सॉस। आप चाहो तो टोमेटो केचप भी यहाँ पे लगा सकते हो या फिर रेड चिली सॉस भी यूज कर सकते हो। आपके पास जो है वो आप यहाँ पे यूज कर सकते हो। अच्छे से हमें पूरी रोटी के ऊपर इसमें लगा देना है। उसके बाद जो स्टफिंग बना के रखी थी इसको लेंगे और एक चम्मच भरकर इस पे ऊपर रख देंगे। उसके बाद पूरी रोटी पे नहीं फैलाना है, बस आधी पे ही इसको इस तरीके से हमें फैला देना है। अच्छे से इसको सेट कर देंगे। इधर हमने अच्छे से इसको सेट कर दिया। उसके बाद इसमें हम डालेंगे चीज़। ऊपर से चीज़ को कम ज़्यादा आप अपने हिसाब से कर सकते हो, आपको कम चाहिए तो कम ज़्यादा कर सकते हो। उसके बाद इसको फोल्ड कर देंगे इस तरीके से। आप देख सकते हो हल्का सा प्रेशर देते हुए इसको दबा देंगे। इधर हमारे Tacos बन चुके हैं, सारे इसी तरीके से बनाकर तैयार कर लिए हैं। उसके बाद लेंगे पैन और इसमें हम थोड़ा सा ऑयल डालेंगे या फिर घी, जो भी आप सेक, बटर में भी आप सेकना चाहते हो वो भी आप यूज कर सकते हो। उसके बाद एक एक करके इस पर हम रख देंगे, जितना स्पेस होगा एक साथ उतने सेक लेंगे। गैस को रखेंगे मीडियम फ्लेम पे, तभी अच्छे से कलर आने तक अंदर तक अच्छे से सेक पाएंगे। उसके बाद इनको हमें पलट देना है। दो चम्मच लेनी है, उसकी सहायता से इस तरीके से हेल्प से पलट देंगे। आप देख सकते हो कितना प्यारा सा कलर आ चुका है। दोनों को पलट लेंगे अच्छे से, दोनों तरफ इसी तरीके से हमें गोल्डन ब्राउन कलर आने तक सेक लेना है। आप देख सकते हो कितना प्यारा सा कलर आया हुआ है और सेक के रेडी हो चुके हैं। और अभी इनको हम एक थाली में निकाल लेते हैं इधर।
जो बचे हुए हैं उन्हें भी हम सेम इसी तरीके से सेक कर रेडी कर लेंगे। दूसरा बैच भी हमने सेक लिया है, इनको भी निकाल लेंगे। आप चाहो तो थोड़े से क्रिस्पी भी कर सकते हो और हल्के क्रिस्पी कम रख सकते हो। अगर रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank for watching. मिलते हैं आपको अगली वीडियो में।